नमस्कार, बीसीएन न्यूज की स्पेशल रिपोर्ट में मैं क्षितिजा देशमुख आप सभी का स्वागत करती हूं। स्पेशल रिपोर्ट है दिल्ली से। जनाधार नेशनल पार्टी के दिल्ली प्रदेश अध्यक्ष व राष्ट्रीय प्रवक्ता संध्या सिंह ने एक कार्यक्रम का आयोजन किया, जिसमें पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष शशि मिश्रा मुख्य अतिथि के रूप में शामिल हुए थे और उन्होंने कहा कि हमें अपनी पार्टी को मजबूत बनाना होगा। आगामी एमसीडी चुनाव अपने कैंडिडेट को उतारकर एमसीडी चुनाव में सभी बड़ी पार्टियों को मात देकर अपनी सरकार बनाएगी।
हमें लोगों को मजबूर नहीं मजबूत बनाना होगा। लोगों को यह समझाना होगा कि किस तरह झूठे वादे करके सरकार उन्हें ठगने का कार्य कर रही है। पार्टी में नए सदस्य यानी सूरजभान और बल्लू पहलवान को राष्ट्रीय उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया। साथ ही दिल्ली प्रदेश अध्यक्ष संध्या सिंह को पार्टी का राष्ट्रीय प्रवक्ता बनाया गया। साथ ही पारुल गुप्ता को दिल्ली प्रदेश उपाध्यक्ष बनाया गया। उसके बाद संध्या सिंह ने शिक्षा पर जोर देते हुए दिल्ली सरकार को झूठा बताया और कहा कि मैं खुद अभिभावकों के साथ मिलकर पिछले तीन माह से ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के तहत पात्र बच्चों के अभिभावकों के साथ प्रयासरत हूँ, लेकिन दिल्ली सरकार की भ्रष्ट नीतियों के चलते बच्चों के एडमिशन में देरी हो रही है। लॉकडाउन में लोगों को समस्या, अस्पताल में ऑक्सीजन दवाइयों की कमी, राशन के लिए महिलाओं का दूर दूर जाना, इन सभी समस्याओं को दूर करने के लिए हमें दिल्ली में अपनी पार्टी मजबूत करनी होगी और लोगों को भरोसा दिलाना होगा कि हम जो कहेंगे वह करेंगे, झूठे वादे करके उनके साथ धोखा नहीं करेंगे। कार्यक्रम में सभी कार्यकर्ताओं ने पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष शशि मिश्रा को फूलमाला व गुलदस्ता देकर सम्मानित किया। वहीं शशि मिश्रा ने संध्या सिंह और उनकी पूरी टीम की सराहना की। वहीं हमारे संवाददाता ब्रजेश कुमार ने भी बात की, तो देखिए और क्या कुछ कहा।
नमस्कार दोस्तों, BCN news 24 में आपका स्वागत है। मैं हूं ब्रजेश कुमार। आज हम आए हैं द्वारका सेक्टर 17 में और आज एक बहुत बड़ी खबर, ये बड़ी खबर मानेंगे, जहां एक तरफ दिल्ली में आम आदमी पार्टी और बीजेपी और कांग्रेस एमसीडी के चुनाव की धड़ाधड़ तैयारी कर रही हैं, वहीं हमारे आज जनाधार नेशनल पार्टी ने भी घोषणा कर दी है और वो भी अपने कदम दिल्ली में रखना तैयार, क्योंकि विधानसभा चुनाव में भी इन्होंने लड़ाई लड़ी थी, लेकिन जो कुछ विधानसभा चुनाव में हुआ था उसमें भी इनको काफ़ी समर्थन जनता का मिला था। आज हमारे साथ पहलवान जी हैं और पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष शशि जी हैं, संध्या जी हैं, दिल्ली प्रदेश अध्यक्ष हैं और पहलवान जी को आज राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बनाया गया है, ये बहुत बड़ी बात है। बाकी सब ये कार्यकर्ता हैं, ये भी पार्टी में जुड़कर मिलकर काम करेंगे और ये पारुल मैम हैं, इनको भी दिल्ली प्रदेश उपाध्यक्ष बनाया गया है। तो हम सबसे पहले राष्ट्रीय अध्यक्ष शशि जी से बात करेंगे। मैम, किस तरीके से काम करेगी जनाधार पार्टी, कैसे लोगों के बीच में जाएगी, क्योंकि तीन पार्टियों से टक्कर है आपकी दिल्ली में।
बिल्कुल ठीक बात है।
जनाधार पार्टी का अपना जो एक मोटिव है वो बिल्कुल स्पष्ट है। स्पष्ट ये है कि हमारी कथनी और करनी में कोई भी डिफरेंस नहीं होगा। हमने जनता की जो मुख्य समस्याएँ हैं, जो कि बेसिक एमिनिटीज से रिलेटेड हैं, जिनको आप चाहे बीजेपी हो, कांग्रेस हो या आप हो, दिल्ली के अंदर की मैं बात कर रही हूँ। आप दिल्ली में देखें कि जरा सी बारिश होती है कितना जल भरा हो जाता है। क्या इतने सालों से इन सरकारों सरकारें यहाँ पे बैठी हैं और ये नए नए वादे करके आती हैं कि हम ही सबसे ज़्यादा जनता के सेवक हैं और उनकी भला चाहने वाले हैं। तो पिछले पाँच साल या दस साल जो उनको राज्य करते हुए निकल गए, उसमें इन्होंने क्या किया? तब तक ये जो बेसिक चीज़ें हैं जिनको ये अब तक ठीक नहीं कर पाए, आप ड्रेनेज सिस्टम को ठीक नहीं कर पाए दिल्ली के अंदर, आपकी जो सारी की सारी स्वास्थ्य की सुविधाएँ हैं वो भी आप पूरी नहीं कर पाए। आपने corona काल के दौरान देखा होगा कि कैसे गंगाराम हॉस्पिटल से लेकर के जो और भी बड़े बड़े अस्पताल हैं जहाँ ऑक्सीजन की इतनी कमी हुई कि कितने लोग मरे, ऑक्सीजन की कमी की वजह से कितने लोग मरे। तो सरकारें क्या देख रही थी? यहाँ सेंटर की गवर्नमेंट भी बैठी हुई है। सेंटर की गवर्नमेंट ने क्या किया था कि जो जीवन की मुख्य चीज़ है ऑक्सीजन से जैसी चीज़ जिससे हर एक व्यक्ति और पशु पक्षी सभी जिंदा रह सकते हैं, उसकी भी व्यवस्था सरकार करने में असफल रही है।
मैडम, एमसीडी के चुनाव आप लड़ने वाली हैं। एमसीडी में जो एमसीडी कर्मचारी हैं उनको सैलरी नहीं मिल रही है। अभी बीजेपी ने आम आदमी पार्टी को और आम आदमी पार्टी ने बीजेपी बीजेपी के ऊपर कई लाखों और कई करोड़ रुपए के आरोप लगाए हैं, लेकिन कर्मचारियों का कुछ नहीं हुआ। आप कर्मचारियों की सैलरी दिलवाएंगी, आप टाइम पर सैलरी उनकी बांधेंगी, इस तरीके से अगर जनता आपको जिताती है तो।
मैं दिल्ली की जनता से, राष्ट्रीय जनाधार नेशनल पार्टी जो है उसकी तरफ से मैं पूरी कोशिश करूंगी और वादा करती हूं कि अगर दिल्ली की जनता हमारे लिए मौका देती है तो उनकी जो बेसिक समस्याएं हैं उनको हम पूरा, जितनी भी सुविधाएं हैं पूरी सुविधाएं देने की कोशिश करेंगे। और जो एमसीडी के कर्मचारी हैं उनके साथ में भी जो इतने इतने टाइम से, इतने इतने महीनों से जो सैलरी नहीं दी गई है, वो बेचारे इतने मेहनत से काम करते हैं, अगर उनको सैलरी नहीं मिलेगी तो उनके घर, उनके बच्चे कैसे चलेंगे? और ये सरकारें देखती नहीं है कि उनको तनख्वाह देना, उनको वेतन देना कितना ज़रूरी है, तो उनको पूरा दिलाएंगे हम।
आज दिल्ली में आज दिल्ली में आपने कदम रखा है, बल्लू पहलवान जी को कौन सा पद दिया है और किस तरीके से उन्होंने पद मिल, मिला है, वो कैसे काम करेंगे?
दिल्ली के अंदर हमने आज कदम नहीं रखा है, दिल्ली के अंदर हम ढाई साल पहले कदम रख चुके थे और अपनी जड़ें भी हमने यहाँ पे जमाई हुई हैं। जनता का हमें पूरा समर्थन प्राप्त है। आज हमने मटियाला विधानसभा क्षेत्र में श्री सूरजभान जी, जिनको कि लोकल लोग सब लोग पहलवान के नाम से जानते हैं, बल्लू पहलवान के नाम से जानते हैं, उनको नेशनल जनाधार पार्टी का हमने उपाध्यक्ष नियुक्त किया है और नियुक्त करके उनको प्रशस्ति पत्र आज प्रदान किए हुए हैं। और उनके ऊपर ये जिम्मेदारी इसलिए डाली है क्योंकि वो एक इस क्षेत्र के काफ़ी कर्मठ व्यक्ति हैं और यहाँ की जनता को कभी निराश नहीं करेंगे। जनता इन पर पूरा भरोसा करके देखे, इनका साथ दे, ये उनकी समस्याओं को ज़रूर पूरा करेंगे और इस बात का वो वचन देते हैं, पार्टी उनको वचन देती है। अगर हम आपकी समस्याएँ पूरी नहीं कर पाते हैं तो आप हमारे लिए उस समय जो सज़ा नियुक्त करेंगे हम वो भुगतने के लिए तैयार हैं। लेकिन आज आज की डेट में जनता को हम वादा करते हैं कि आप हमें एक मौका दें, हम आपकी समस्याओं को पूरा करेंगे, ये पूरा वचन देते हैं और उस वचन का पूरा पालन करेंगे अपने मरते दम तक। हम इसी सिद्धांत पर चलेंगे कि प्राण जाए पर वचन न जाए और इसी सिद्धांत पर चलेंगे हमारे सूरज भान जी, लोकल लोग सब बल्लू पहलवान बोल।
सूरज भान जी, बहुत बहुत शुभकामनाएँ सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से कि आपको उपाध्यक्ष का पद मिल गया है। कैसे आप काम करेंगे और कैसे यहाँ पर तीन पार्टियाँ हैं, एमसीडी में कैसे लड़ाई लड़ेंगे?
पहले तो आप भाइयों को धन्यवाद जो आपके माध्यम से, आपके चैनल के, यूट्यूब चैनल के माध्यम से हमारे विचार, हमारी पार्टी के विचार भाई जाएंगे, जनता के, जनता तक पहुंचेंगे। मेरे जो भी इस क्षेत्र में विचार और ये मैं अभी मैडम ने बताया कि हमारी पार्टी जनता के लिए सच का काम करेगी, हर एक तत्व पे खड़ी रहेगी, हर एक दुख दर्द में उनके साथ रहेगी। लेकिन फिर भी मेरा एक ही कहना है कि भाई हमने काउंसलर अभी जो मेहनत और जो एक साधारण आदमी होगा, मेरी पार्टी में, मेरी मटियाला विधानसभा क्षेत्र में मैं उस आदमी को चुनना पसंद करूंगा जो जनता के बीच में रहता है और जो मटियाला विधानसभा क्षेत्र में हमेशा काम, सुख दर्द, दुख दर्द में खड़ा, जनता के साथ खड़ा मिलता है। उन ऐसे व्यक्ति चुन के उनको ही मुझे सर्वश्रेष्ठ बनाना है, क्योंकि साधारण आदमी दुख और दर्द को इंसान के समझता है।
आज अध्यक्ष जी के सामने आपने एक नारा दिया है, मजबूर नहीं मजबूत बनाएगी ये पार्टी।
देखो, हमारे अध्यक्ष जी की खुद विचारधाराएं ऐसी हैं, मजबूर नहीं मजबूत वाली, क्योंकि नारी होके एक इनके इरादे, इनकी जो विचार है और जो जुबान है और जो वादे कर रहे हैं, तो वो एक मर्द आदमी के होते हैं। जैसे झांसी की रानी के थे, तो उन्होंने युद्ध लड़के भाई अंग्रेज़ों से अपने क्षेत्र को, अपने देश को बचाया था। तो ऐसे ही हमारे अध्यक्ष जी हैं, झांसी की रानी से कम नहीं है। दूसरा मैं ये कह रहा हूँ, कहना चाहता हूँ, सभी अपने दिल्ली में तो हमने काम करना ही है पार्टी ने, और सबको मिलजुल के ही करना पड़ेगा। इसमें पहलवान जी अकेला कुछ नहीं कर पाएगा और पार्टी भी कुछ नहीं कर पाती अकेले, सबको मिल के ही। देखो, पार्टी भी इंसानों से ही बनती है, पाल-, पार्टी से इंसान नहीं बनते, इंसानों से पार्टी बनती है। तो हमारी पार्टी की जो विचारधारा है वो इंसानों को, जनता को पहले लेके चलते हैं, क्योंकि नर ही नारायण की सेवा है। तो हम अगर इन नर की सेवा करेंगे तो भाई भगवान की सेवा अपने आप ही हो जाएगी, क्योंकि भगवान ने वो बंदे बना रखे हैं। तो हमारी सोच विचार यही है। और दूसरा हम लिख के दे देते हैं भाई मेरे क्षेत्र में तो ये भ्रष्टाचार जो आम आदमी का है नजफगढ़ मटियाला मटियाला और नजफगढ़ विधानसभा क्षेत्र में तो कम से कम अभी छोटी ही बात कर रहा हूँ, यहाँ पर तो आम आदमी का कोई एक सीट भी निकलनी नहीं है।
ठीक ठीक है ठीक है। इसी बीच हमारे साथ दिल्ली प्रदेश अध्यक्ष हैं। मैम, कैसे आप काम करेंगी और आज कल्लू पहलवान जी को पद मिला है, क्या आपकी तरफ से शुभकामनाएं हैं?
पहली बात तो मैं उनका उनका धन्यवाद करूँगी कि आज वो मेरे साथ जुड़ के मेरे और मार्गदर्शन देंगे, मुझे मुझे बताएँगे कि मुझे कैसे काम करना है और टीम को किस तरह से बड़ा करना है, इसमें भी वो मेरी सहायता करेंगे। तो मैं उनके पद चिन्हों पे चलूँगी। दिल्ली अब हमारी है, दिल्ली को हम जीत के दिखाएँगे। की हो चुकी है और अब दिल्ली में कोई दूसरी पार्टी को हम टिकने ही नहीं देंगे।
आपने दिल्ली में शिक्षा पर काम किया है, ईडब्ल्यूएस पर जो मामला हुआ, अभिभावक बेचारे भटके हैं, आप उनके साथ दौड़ लगाई आपने, आप थाने भी गई हैं, आपको कई बार पुलिस ने कैद भी कर लिया था। तो इस पर केजरीवाल जी की तरफ से, क्योंकि आप दिल्ली में हैं और दिल्ली में सारे अधिकारी पास में ही हैं, शिक्षा विभाग की तरफ से कभी आपको सहारा मिला हो या कोई दिल्ली वासी का, दिल्ली का जो अधिकारी हो उससे कोई सहारा मिला हो?
मुझे किसी से सहारा नहीं मिला। मैं बीजेपी ऑफिस में भी गई, मैं केजरीवाल जी के पास भी गई, मैं मनीष जी के पास भी गई। मैं सबको रिस्पेक्ट से बोलती हूँ, ये मेरी आदत है, क्योंकि रिस्पेक्ट देते रहना चाहिए जब तक कि सामने वाला खुद ही शर्मिंदा ना हो जाए। तो मैं उस पे नियम पे चलती हूँ। मैं पूरा तब तक लड़ती रहूँगी जब तक दिल्ली की शिक्षा नीति सुधर ना जाए। जो लोग ये वादे करते हैं सब झूठ करते हैं। दिल्ली की शिक्षा नीति बहुत ख़राब है। दिल्ली के एजुकेशन डिपार्टमेंट में बहुत प्रॉब्लम्स चल रही हैं, कोई सही जवाब नहीं दिया जाता। ये तभी होता है जब हमारी सरकार मजबूत नहीं है। जो उनकी सरकार क्या, जब वो दिल्ली नहीं सुधार पाए, वो चले हैं मथुरा, काशी और गुजरात सुधारने के लिए। पहले वो अपने आप को तो सही कर लें, पहले वो अपनी दिल्ली को सही कर लें। बातें बातें तो उन्होंने, वादे तो उन्होंने बहुत सारे किए कि हम आम आदमी हम लोगों से मिलते रहेंगे, पर आज आम आदमी जाके उनसे पुकार करता है। जो पेरेंट्स थे, जो उनके दरवाजे पे गए, उन्होंने धक्के मरवा के और लाठी चलवा के हमें अरेस्ट कराया गया था। ये चीज़ तो हम कभी भूल नहीं सकते। और मैं किसी भी जनता को, जो भी मेरे साथ वो पेरेंट्स गए थे, वो भूल जाते हैं कि वही जनता है जिन्होंने अपना कीमती वोट दिया था। तो मैं उनको हर दिन वो चीज़ याद दिलाऊंगी कि इन्होंने आपके साथ क्या व्यवहार किया था। तो आप, जैसा कि पहलवान जी कहते हैं, जै, जैसा कि हमारी शशि दीदी भी कहती हैं कि मजबूर नहीं मजबूत बनी है, तो पूरी दिल्ली की जनता को हम मजबूत बनाएंगे। और मैंने सबके अंदर इतना हौसला भर दिया है कि जो पेरेंट्स पंद्रह दिन बीस दिन भी चल नहीं सकते थे, आज तीन चार महीने से मेरे साथ जुड़े हुए हैं। मैं हर दिन उनको मोटिवेट करती, नहीं अभी ये लड़ाई ख़त्म नहीं हुई है, हर दिन हमारी उनसे बात होती है, हर दिन उनको मैं बोलती हूँ कि चुप करके नहीं बैठना, अगर आज आपने सुधार दिया कल हो सकता है आपका किया हुआ दूसरे को फ़ायदा दे दे, तो ये सोच के कर लेना, हमेशा ये सोच के मत करो, अपने लिए करना है, सबके लिए करना है।
तो आज जनाधार पार्टी का ये कार्यक्रम हुआ और शशि मैम ने कहा है कि ढाई साल पहले ही हमने दिल्ली में कदम रख दिया था और केजरीवाल जी को और जो भी पार्टियां हैं यहाँ पर उनको ये बता दिया था कि एमसीडी में किस तरीके से हम चुनाव लड़ेंगे। मैं तस्वीरों में सबसे पहले दिखा दूं कि ये जो टीम है ये किस तरीके से दिल्ली में एमसीडी के चुनाव में जो कर्मचारी हैं बेचारे जिनको सैलरी नहीं मिली है उनको सैलरी दिलाएंगे और ये सड़क पे उतरेंगे या कैंडिडेट उतारेंगे और उनके कैंडिडेट जीत के आएंगे। हमारे पहलवान जी ने तो क्लियर कर दिया है कि भाई पटियाला विधानसभा से आम आदमी पार्टी तो क्या कोई भी पार्टी होगी उसका कोई भी कैंडिडेट जीत के नहीं आएगा। तो आने वाला वक्त बताएगा। इसी तस्वीरों से हम आपको रूबरू कराते रहेंगे। BCN news 24 के लिए ब्रजेश कुमार की रिपोर्ट। धन्यवाद।
BCN news के लिए दिल्ली से ब्रजेश कुमार की रिपोर्ट।
आज की स्पेशल रिपोर्ट में वक्त चला है यही रुकने का। अन्य खबरों से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहिए BCN news. नमस्कार।